यहाँ वो डीमन उस बैंडिट क्रिमिनल को मार देता है। वो उसे होल में गिराने ही वाला था कि कि तभी वो जाग जाता है और उस डीमन के मुंह में होल कर देता है। वो क्रिमिनल लड़का अपने भाई टोमा को कहता है कि तुम क्या कर रहे हो, उन जाइंट लोगों को संभालो। वो डीमन हैरान था कि ये आखिर मरा क्यों नहीं, क्या इसने उन प्लांट्स के साथ अपने आप को मर्ज कर दिया है जब ये जमीन में था। क्रिमिनल लड़का उस मॉन्स्टर को फील कर रहा था। वो वो देख रहा था जो कोई ऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग नहीं देख सकता। इस बार उस क्रिमिनल लड़के की एनर्जी बहुत ज़्यादा दिख रही थी और इसे वो डीमन महसूस कर रहा था। वो सोचता है कि ये इंसान अब डेंजरस है, इसे मारना होगा अभी। वो उस क्रिमिनल लड़के का हार्ट डिसलोकेट कर देता है जो कि अपने आप ठीक हो जाता है। उसका भाई टोमा ये देखकर खुश था कि उसका भाई एडेप्टेशन में माहिर है। उस क्रिमिनल लड़के को अपनी ताकत पे गुमान आने लगता है। वो डीमन उससे पूछता भी है कि तुम बदल रहे हो और क्या तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम अब इंसान नहीं रहोगे। उस क्रिमिनल लड़के को अपना बचपन याद आता है जब बैंडिट्स का ग्रुप उस पे मार्क लगाने के लिए आगे बढ़ रहे थे। वो कहते हैं, आओ सबसे पहले हम टोमा पे मार्क लगाएंगे। उसका भाई अपने आप नाइफ ले लेता है और अपनी आंख में कट कर देता है। कहता है, मारो मारो मुझे, ये लो मैंने अपने आप को खुद मार दिया, हा हा हा। यहाँ वो क्रिमिनल उस डीमन से अपनी और पावर बताने को कहता है। वो डीमन अपने हाथों से सोनिक अटैक छोड़ता है। चुई चुई। उस क्रिमिनल लड़के की पावर धीरे धीरे बढ़ रही थी और उसे उस मॉन्स्टर के सारे मूव्स, इनविजिबल मूव्स दिख रहे थे। वो उनको डॉज कर रहा था। टोमा ने उन सारे जाइंट को मार दिया। वो क्रिमिनल उसकी इनविजिबल पावर देख चुका था और वो उस मॉन्स्टर के शरीर में आर पार कर देता है, जिससे वो मर जाता है। वो उसे मारकर ऐसे खुश था जैसे बल्लाल देव बाहुबली को मारकर खुश था। पर उसका भाई टोमा अपने भाई पे पड़े मार्क्स को देखकर टेंस था, यानी कि चिंता में था। उसको ये चिंता थी कि उसका भाई अब कुछ और ना बन जाए, क्योंकि वो स्कार्स बहुत ज़्यादा बढ़ चुके थे। हमें यहाँ दिखाया जाता है कि ब्लेड ड्रैगन को उस लड़की की कुछ भी बात समझ नहीं आ रही थी और वो लड़ रहा था। वो gabimaru की फाइट को देखकर काफ़ी इम्प्रेस था। यहाँ वो समुराई वहाँ पे पड़े एक मॉन्स्टर को इन्वेस्टिगेट कर रहा था, यानी कि उसकी एटोनॉमी को एनालाइज कर रहा था, बेसिकली पोस्टमार्टम। वो gabimaru को बताता है कि ये सारे के सारे मॉन्स्टर अलग अलग हैं, यानी कि सबकी अपनी अपनी वीकनेस है। वो ये भी बताता है कि ये लड़की काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस है।
gabimaru ये सोच रहा था कि इस लड़की ने मुझे बचाया और इसके पास मिस्टीरियस पावर तो है, और ऐसा करना किसी ऑर्डिनरी इंसान की बस की बात भी नहीं। वो लड़की रोने लगती है। ड्रैगन मास्टर gabimaru को कहता है आखिर तुम कर क्या रहे हो, इसे घूरो मत। gabimaru कहता है कि उसकी शादी हो गई है, क्या बात कर रहे हो। यहाँ वो समुराई सोच रहा था कि gabimaru कोई आम इंसान नहीं। तभी वहां अचानक टेंशन जैसा मॉन्स्टर ड्रैगन मास्टर से उस लड़की को छीन लेता है। वो कहता है, मियाँ सामा मैंने तुम्हें बहुत ढूंढा, बोले तो कहाँ थी तुम? वो बताता है कि मियाँ सामा होराई से चली गई थी और उसे निकाल दिया गया था। रियान सामा ने ऐसा करने का ऑर्डर दिया, पर अब ऐसा कुछ भी नहीं। आपको मिलकर खुशी हुई, अब बस हो गया, हमारे साथ वापस चलिए। वो ये भी कहता है कि उसका ह्यूमन के साथ रहने का कोई सेंस नहीं।
कोई सेंस है इस बात की?
वो ये भी बताता है कि ये टेंशन के तरह इंसान खाती है। वो लोग इस बात को सुनकर बहुत शौक थे। वो gabimaru को देखकर रोने लगती है। gabimaru कहता है कि मुझे नहीं पता ये टेंशन है कि नहीं, पर मैं इसे रोने नहीं दूंगा। पर ये क्या, वो मॉन्स्टर दो लोगों में मल्टीप्लाई हो जाता है। वहाँ बहुत सारे कीड़े वगैरह आ जाते हैं। वो कहता है कुछ भी हो जाए मियाँ सामा हमारे साथ चलेगी। यहाँ ड्रैगन मास्टर उस दूसरे मॉन्स्टर को मारना चाहता था क्योंकि उसके बटरफ्लाइज की वजह से उसने अपने हाथ खोए हैं। वो उस पर अटैक भी करता है। उसके पास भी इनविजिबल पावर होती है। gabimaru ड्रैगन मास्टर को समझाता है कि ध्यान से, इसके पास पावर है, वो भी इनविजिबल। वो दोनों लड़ते हैं पर उन पे वो मॉन्स्टर भारी पड़ते हैं। वो बताता है कि मैं मियाँ सामा को लेकर जाऊंगा ट्रेनिंग के लिए, ऐसे या तैसे। उसकी बातें सुन gabimaru गुस्से में आ जाता है और जमीन हिलने लगती है। मॉन्स्टर एक बड़ा आकार ले लेता है। ड्रैगन मास्टर गलती से उन इंसेक्ट के पीसेस को इनहेल कर लेता है और वो gabimaru से मदद मांगता है। पर यहाँ gabimaru दूसरे मॉन्स्टर से लड़ रहा था। gabimaru उस मॉन्स्टर को बर्न कर देता है, पर वो मॉन्स्टर रीजनरेट हो जाता है। वो gabimaru पे इनविजिबल अटैक करने लगता है, जिसे gabimaru देख नहीं पा रहा था। gabimaru इंसेक्ट में आग लगा देता है। वो सोचता है उसके पास टाइम नहीं है, उसे कैसे भी उन लोगों को मारना होगा। सॉर्ड्समैन gabimaru को बताता है कि gabimaru, ताऊ को देखने के लिए तुम्हारा माइंड स्ट्रांग और वीक दोनों होना चाहिए। वो gabimaru को बताता है कि ये लड़की तुम्हें रास्ता दिखाएगी, तुम्हें अपने माइंड को वीक करना है। यहाँ gabimaru के सागरी वाला एनकाउंटर याद आता है, स्ट्रॉन्ग and weak. Gabimaru सब समझ जाता है। gabimaru को सारे इनविजिबल अटैक दिखने लगते हैं, वो उन्हें डॉज करने लगता है। वो इतनी सारी बातें इतनी जल्दी इसलिए सीख गया क्योंकि वो इवागाकुरे का शिनोबी है। कहा जाता है कि उनके पास सुपर ह्यूमन एबिलिटीज हैं, ऐसा ड्रैगन मास्टर कहता है। gabimaru को ताओ शब्द पता हो या ना हो, पर वो नई टेक्निक जल्दी सीख लेता है। और यही है gabimaru the hollow. gabimaru को सारे इनविजिबल अटैक्स और मूव्स दिख रहे थे। वो स्ट्रॉन्ग फील कर रहा था और gabimaru उस डीमन के पंच को अपने हाथ से बस रोक देता है। वो डीमन हैरान था कि ये इंसान एक टेंशन के तरह दिख रहा है, उसकी पावर एक टेंशन के तरह है। और gabimaru उसे किक मार देता है। gabimaru उसे पूछता है कि टेंशन कहाँ है। वो बताता है कि तुम्हारे जैसे कई स्ट्रॉन्ग लोग अभी भी इस आइलैंड में है। टेंशन ने हमें तुम्हें मारने के लिए भेजा है। gabimaru अपने निनपो स्टॉर्म अटैक से उस फ्लाई वाले मॉन्स्टर में आग लगा देता है और ड्रैगन मास्टर उस दूसरे मॉन्स्टर को अपनी स्वॉर्ड से मार देता है। यहाँ हमें दिखाया जाता है कि सागरी वही गेट में खड़ी थी जिसमें gabimaru खड़ा था, यानी कि लाल वाला गेट। सागरी उस गेट को खोलती है और वहाँ कोई होता है। तभी उस ट्री मॉन्स्टर का सिर गिर जाता है। तो होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। नेक्स्ट पार्ट जल्दी आने वाला है। This is Vivek Sajwan, Jeetu Saklani भाई के साथ। Peace out.